नमस्कार विद्यार्थियों, ऑनलाइन कक्षाओं में आपका स्वागत है। हम अध्ययन करें कक्षा ग्यारह और हमारा जो विषय है अनिवार्य हिंदी। अनिवार्य हिंदी में हमारी जो पाठ्यपुस्तक है आरोह भाग एक, तो उसके अंतर्गत हम गद्य भाग का दूसरा अध्याय कृष्णा सोबती द्वारा लिखा गया मियाँ नासुर नसीरुद्दीन, तो उसका हम अध्ययन कर रहे थे। कल हमने भाग एक का अध्ययन किया जिसमें कृष्णा सोबती जो हैं नसीरुद्दीन से प्रश्न पूछती हैं और नसीरुद्दीन कहते हैं कि पढ़ाई से अच्छा तो जो अभ्यास है वो होता है। और इसमें दो प्रकार की जो पढ़ाई के बारे में बताया गया। अब देखिए, इसमें हमने पढ़ा था कि एक पढ़ाई ऐसी और दूसरी। अब एक पढ़ाई ऐसी मतलब कि जिसमें अलिफ, बे, जीम इस प्रकार के जो बताए जाते हैं कि जो विद्यालय में हम सीखते हैं, अध्ययन करते हैं। और दूसरी पढ़ाई, अब दूसरी कहने के यानी कि दूसरी वो पढ़ाई के बारे में बात कर रहे थे, इसी बीच में ही वो उनके सामने से गुजर रहे जो मीर साहब हैं उसको आवाज़ दे डालते हैं और वो उसे पूछते हैं कि कहो मीर भाई साहब, सुबह ना आना हुआ पर क्यों? अब लेकिन जो लेखिका है उसके मन में विचार था कि दूसरी पढ़ाई कौन सी है। पहली पढ़ाई तो चलो ठीक है, शिक्षा है, वो लिखा तो उसको पढ़ा हमने, विद्यालय में ग्रहण किया, मदरसे में प्राप्त की, और दूसरी ये पढ़ाई कौन सी है, तो वो विचार कर रही है। लेकिन नसीरुद्दीन साहब जो है वो मीर साहब से बात करते हैं और मीर साहब ने कहा, मीर साहब ने सिर हिलाया, मियाँ अभी लौटे लौट के आते हैं तो बतावेंगे। आप दूसरी पढ़ाई की बात बाबत कुछ कह रहे थे ना। अब देखिए लेखिका कहती हैं नसीरुद्दीन से कि आप दूसरी पढ़ाई के बारे में बा, बात कर रहे थे, कुछ कह रहे थे, बाबत मतलब बारे में कह रहे थे कुछ, लेकिन आपने बीच में ही छोड़ दिया, वो बताइए क्या है। तो इस बार मियाँ नसीरुद्दीन ने यूँ सिर हिलाया कि ये सुकरात हों, सुकरात मतलब एक उच्च कोटि के दार्शनिक हों। हाँ, एक दूसरी पढ़ाई भी होती है। अब कौन सी होती है वो देखिए बता रहे हैं कि सुनिए, अगर बच्चे को भेजा मदरसे में, मदरसे तो बच्चा न कच्ची में बैठा न पक्की बैठा पक्की में, न दूसरी में और जा बैठा तीसरी में। अब देखिए उदाहरण दे रहे हैं इसमें नसीरुद्दीन जो है कि अगर बच्चे को भेजा मदरसे में, मदरसा यानी कि जो जहाँ पे उर्दू की शिक्षा दी जाती है, कुरान की जो तालीम दी जाती है वहाँ, तो बच्चा ना ही तो वहाँ कच्ची में बैठा है, ना ही पक्की क्लास में, ना ही दूसरी क्लास में, और सीधा जाके वो तीसरी में बैठा। तो हम यह पूछेंगे कि उन तीन जमातों का क्या हुआ, यानी कि कच्ची, पक्की, है ना, फिर दूसरी, तो ये तीन जमातें गई कहाँ? जमात का मतलब होता है कक्षा। तो क्या हुआ उन तीन क्लासों का, और क्या हुआ उन तीन क्लासों का? अपना ख्याल था कि मियाँ नसीरुद्दीन नानबाई अपनी बात का निचोड़ भी निकालेंगे, पर वह हम ही पर दागते रहे। आप ही बताइए उन दो तीन जमातों का क्या हुआ? अब देखिए मियाँ नसीरुद्दीन जो हैं, जो नानबाई हैं, जिनका व्यवसाय है रोटी वगैरह बनाने का, और वे तरह तरह की रोटियाँ बनाने में निपुण हैं। तो वो कह आ, हमने सोचा कि नान भाई जो है, यानी कि मियाँ नसीरुद्दीन जो नान भाई हैं, तो वे इसका निचोड़ भी देंगे, लेकिन उन्होंने तो हमारे ऊपर ही वो प्रश्न दाग दिया कि आप ही बताइए उन दो तीन जमातों का क्या हुआ। यह बात मेरे समझ के तो बाहर है। अब लेखिका कहती है कि मेरी समझ तो से तो ये बाहर है कि क्या हो सकता है इसका उत्तर। तो इस बार शाही नानबाई मियाँ कलन के पोते अपने बच, बचे खुचे दांतों से खिलखिला के हंस दिए। अब क्योंकि मियाँ कलन के पोते थे ये मियाँ नसीरुद्दीन, क्योंकि इनके दादा भी हैं जो शाही नानबाई थे, तो उनके पोते अर्थात जो मियाँ नसीरुद्दीन हैं अपने बच्चे खुचे यानी कि थोड़े से दांत बचे हैं मुंह में, और उन्हीं बच्चे खुचे दांतों से वो खिलखिला के हंस दिए। मतलब मेरा क्या साफ न था, लो साहिबा अभी साफ हुआ जाता है। अब मतलब मेरा क्या साफ न था, यानी कि वो कहते हैं कि क्या मैंने कहा ऐसा जो साफ नहीं था। तो लो साहिबों अभी साफ हुआ जाता है, साफ हुआ जाता है मतलब कि जो उसका गूढ़ रहस्य है वो बता रहा हूँ मैं। ज़रा सी देर को मान लीजिए, अब कहते हैं कि थोड़ा सा मान लीजिए कि आप हम बर्तन धोना नहीं सीखते, हम भट्टी बनाना नहीं सीखते, भट्टी को आँच देना नहीं सीखते, तो क्या हम सीधे सीधे नान बाई का हुनर सीख पाते? अब देखिए कच्ची में नहीं बैठा, पक्की में नहीं बैठा, दूसरी में नहीं बैठा, सीधा जाके तीसरी में बैठा है। तो कहता है कि क्या अगर हम शुरुआत से ही अगर कुछ नहीं सीखते तो क्या हम ये नान बाई का जो हुनर है सीख पाते थे क्या? <coughs> हम बर्तन धोना सीख नहीं सीखते। अब कहा है कि पहले बर्तन धोने सीखे हैं, फिर भट्टी बनाना सीखा है, फिर भट्टी को कितनी आंच देनी है वो सीखा है, तो ही जाके हम जो है ये हुनर सीख पाते हैं, पाए हैं। मियाँ नसीरुद्दीन हमारी ओर कुछ ऐसे देखा किए कि उन्हें हमसे जवाब पाना हो। अब मियाँ नसीरुद्दीन है ना, वो हमारी तरफ देख रहे हैं ऐसा कि जैसे वो कुछ हमसे जवाब यानी कि उत्तर पाना चाहते हैं। फिर बड़े ही मज मंझे अंदाज में कहा, मंझे मतलब परिपक्वतापूर्ण अंदाज में कहा, कहने का मतलब साहिब यह है कि तालीम की तालीम भी बड़ी चीज़ होती है। अब तालीम मतलब शिक्षा, शिक्षा की भी शिक्षा, यानी कि एक अनुभव जो है, यानी कि अभ्यास जो है वो सबसे बड़ी चीज़ होती है। सिर हिलाया है साहिबा माना। अब देखिए वो फिर कह रहे हैं कि क्या आपने मान लिया कि ये बात? तो मियाँ नसीरुद्दीन जोश में आ गए। हमने न लगाया होता खोमचा तो आज क्या यहाँ बैठे होते। अब जोश में आ गए, वो कहते हैं कि अभ्यास भी आवश्यक है, केवल पढ़ने से कुछ नहीं होता, केवल किताबी ज्ञान से कुछ नहीं होता, बल्कि अभ्यास भी आवश्यक है। <clears throat> ये दूसरी शिक्षा है इसमें। तो मियाँ नसीरुद्दीन जो है जोश में आ गए और कहा कि अगर हम खोमचा नहीं लगाते तो क्या यहाँ बैठे होते क्या, यानी कि नान भाई बन जाते क्या हम। मियाँ को खोमचे वाले दिनों में भटकते देख हमने बात का रुख मोड़ा। अब मियाँ को, अब मियाँ यानी कि नसीरुद्दीन के लिए कहा गया खोमचे वाले दिनों में, यानी कि पुरानी वो याद आ रही है नसीरुद्दीन को, तो जब वो उन यादों में भटकने लगे तो हमने उनसे कहा, उनकी बात का रुख मोड़ा, आपने ख़ानदानी नानबाई होने का जिक्र किया, क्या यहाँ और भी नानबाई हैं? अब देखिए कि कहीं वो खोमचे वाली बात में ना ख्वाबों में चले जाएं, पीछे की जो स्मरण है उसमें चले जाएं। तो हमने बात को मोड़ा और बात को दूसरी तरफ घुमा दिया कि आपने ख़ानदानी नानबाई होने का जिक्र किया। अब नसीरुद्दीन ने पहले ही कहा था कि हम तो ख़ानदानी नानबाई हैं, तो कहते कि ये है क्या यहाँ और भी नानबाई हैं? और मियाँ ने घूरा, और घूर के देख रहे हैं उनको, बहुत तेरे बहुत सारे हैं यहाँ पे, पर ख़ानदानी नहीं। सुनिए, दिमाग में चक्कर काट गई है एक बात। अब एक बात जो है वो दिमाग में चक्कर काट रही है कि हमारे बुज़ुर्गों से बादशाह सलामत नहीं हो कहा मियाँ नान भाई कोई नई चीज़ खिला सकते हो। अब बादशाह जो सलामत है उन्होंने कहा, अब नसीरुद्दीन बता रहे हैं कि नान भाई, मियाँ नान भाई कोई नई चीज़ खिला सकते हो क्या? तो फिर हमारे बुज़ुर्गों ने कहा कि हुक्म कीजिए जहाँ बना, जहाँ बना बादशाह को ही कहा जाता है। बादशाह सलामत ने फरमाया कोई ऐसी चीज़ बनाओ जो न आग से पके न पानी से बने। <coughs> तो बादशाह सलामत ने कहा कि कोई ऐसी चीज़ बनाओ जो ना तो आग, आग से पक सकती है ना पानी से बने। तो क्या उनसे बनी ऐसी चीज़? अब जो क्योंकि लेखिका प्रश्न पूछ रही है ना, वो उनसे पूछती हैं नसीरुद्दीन से, तो नसीरुद्दीन कहते हैं कि क्यों ना बनती साहिब, बनी और बादशाह सलामत ने खूब खाई और खूब सराही। सराही मतलब प्रशंसा की उसकी। लगा हमारा आना कुछ रंग लाया चाहता है। अब लेखिका सोच रही है कि जो हम पूछना चाहते थे ना, तो कोई रहस्य जो जानना चाहते थे हम उनसे, तो लगता है कि अब धीरे धीरे वो रहस्य हम जान लेंगे कि ये शाही जो नान नान बाई कैसे बने हैं। तो बेसब्री से पूछा, वह पकवान क्या था, कोई ख़ास ही चीज़ होगी। अब देखिए बेसब्री से, बेसब्री कहते हैं उत्सुकता से हमने पूछा कि वह पकवान क्या था जो ना ही तो आग में सेका जा सकता है ना ही पानी में से बने, तो ऐसी क्या चीज़ होगी। फिर मियाँ कुछ देर सोच में खोए रहे, सोचा पकवान पर रोशनी डालने को है कि नसीरुद्दीन साहिब बड़े रुखाई से बोले। अब मियाँ नसीरुद्दीन से जब हमने पूछा कि ऐसा कौन सा पकवान था, कोई ख़ास चीज़ है तो बताइए, तो मियाँ जो कुछ देर जो है सोच में खोए रहे, सोचा पकवान पर रोशनी डाल डालेंगे, लेकिन नसीरुद्दीन साहब तो बड़ी रुखाई से बोले, यह हम ना बतावेंगे। और कहते कि हम नहीं बताएंगे कौन सा पकवान था ये, बस आप इतना समझ लीजिए कि ये कहावत है ना कि ख़ानदानी नानबाई कुएं में भी रोटी पका सकता है। अब देखिए वो बात को फिर टाल रहे हैं नसीरुद्दीन जो है, वो कहते हैं कि आप इतना समझ लीजिए, एक कहावत है ना कि ना जो ख़ानदानी नानबाई होते हैं तो वो कुएं में भी रोटी पका सकते हैं। कहावत जब भी गढ़ी गई हो हमारे बुज़ुर्गों के कर्तव्य पर ही पूरी उतरती है। अब देखिए नसीरुद्दीन जो अपने जो पूर्वज हैं उन्हीं की प्रशंसा इसमें करें कि कहावत जब भी गढ़ी गई है, जब भी लिखी गई है, जब भी ये कहावत बोली गई तो हमारे बुज़ुर्गों का जो कर्तव्य है, कर्तव्य मतलब उनके द्वारा किया गया जो कार्य है उसी पर ये पूरी उतरती है। मज़ा लेने के लिए टोका, कहावत यह सच्ची भी है कि, अब देखिए मज़ा लेने के लिए बात को जो गहराई है उसको जानने के लिए कि वास्तव में ये सच है, तो टोका और कहा कि कहावत यह सच्ची भी है कि या झूठी है ये। तो मियाँ ने तरेरा और क्या झूठी है, मियाँ ने तरेरा मतलब यानी कि एक क्रोध का भाव कह सकते हैं अपने। तो देखा और कहा कि क्या ये झूठी हो सकती है, आप ही बताइए रोटी पकाने में झूठ का क्या काम। अब रोटी पकाने तो उसमें झूठ का क्या काम है, झूठ से रोटी पकेगी। <coughs> अब वो लेखिका से पूछ रहे कि क्या झूठ बोलने से क्या रोटी पक सकती है, क्या क्या पकती देखी है कभी, क्या झूठ से कभी रोटी पक पक सकती है, क्या आपने कभी देखा है ऐसा। रोटी जनाब पकती है आंच से समझें, कि समझिए आप आंच जो आग है उससे ही रोटी पकती है और किसी से नहीं पकती। सिर हिलाना पड़ा, ठीक फरमाती हैं। अब अनमने मन से जो है लेखिका सिर हिला रही कि आप तो ठीक कह रही हैं। तो इस बीच मियाँ ने किसी और को पुकार लिया, मियाँ रहमत इस वक्त किधर हो को, अरे वह लौंडिया न आई रुमाली लेने, शाम को मंगवा लीजो। अब ये जो है बीच में ही नसीरुद्दीन किसी और को पुकारते हैं मियाँ रहमत, अब रहमत हैं तो उनको पुकार रहे हैं कि इधर इस वक्त किधर को, कि कहाँ जा रहे हो आप इस समय। अरे वह लौंडिया, अब लौंडिया जो एक प्रचलित शब्द है तो लौंडिया लड़की को कहा गया है कि वह लड़की नहीं है क्या रुमाली लेने। रुमाली अब ये रुमाल से संबंधित नहीं है बल्कि ये भी एक रोटी का प्रकार है, रुमाल जैसी बड़ी और पतली होती है ये, तो रुमाली कहा गया उसे। शाम को मंगवा लीजो, शाम को मंगवा लेना। मियाँ एक बात और आपको बताने की जहमत उठानी पड़ेगी।
अब मियाँ, अब लेखिका फिर पूछ रही है कि एक बात तो आपको बताने की जहमत, जहमत मतलब कष्ट उठाना ही पड़ेगा, तो वो क्या है? तो मियाँ ने एक और बीड़ी सुलगा ली थी। अब मियाँ नसीरुद्दीन ने एक बीड़ी और सुलगा ली, सो कुछ फुर्ती पा गए थे। पूछिए, अरे बात ही तो पूछिएगा, जान तो न ले लेवेंगे। अब वो कहते पूछिए फुर्सत, अब वो कह रहे हैं कि बीड़ी सुलगा ली है, वो कहते हैं हाँ पूछिए, कि बात ही पूछेंगे, जान थोड़ी ले लोगे आप। उसमें भी अब क्या देर, अब पूछ लो वही जो बात पूछनी है मेरे से। सत्तर के हो चुके, फिर जैसे अपने से ही कहते हों वालिद मरहूम तो कूच की अस्सी पर क्या मालूम हमें इतनी मोहलत मिले न मिले। अब वो अपने आप से बात कर रहे हैं नसीरुद्दीन जो है कि सत्तर के तो हो चुके हैं, फिर अपने से वो कह रहे हैं कि वालिद जो है, वालिद मतलब उनके जो पिता हैं वो तो मर चुके हैं, मरहूम हो चुके हैं, और उनको जो है कूच के अस्सी यानी कि अस्सी वर्ष के हो गए कूच कर चुके थे, अब हमें कितनी मोहलत मिलती है या नहीं मिलती। इस मजमून पर हमें कुछ कहते न बनाया, तो कहा अब यही जानता था कि आपके बुज़ुर्गों ने शाही बावर्ची खाने में तो काम किया ही होगा। अब इस मजमून पर हमने, मजमून मतलब जो उनके द्वारा कही गई बात है उसमें हमने कहा, अब कुछ तो कहते नहीं बन पा रहा था, लेकिन फिर भी हमने कहा कि यही नहीं जानना था कि अभी यही जानना था कि आपके बुज़ुर्गों ने, वो बात को फिर घुमा दिया। तो लेखिका कहती है कि हमने तो यही जाना था कि आपके जो बुज़ुर्ग हैं वो शाही बावर्ची खाने में काम करते भी थे या नहीं करते थे। अब मियाँ ने बेरुखी से टोका, वह बात तो पहले हो चुकी न, कि वो पहले मैंने बता दिया कि हमारे जो पूर्वज थे, जो बुज़ुर्ग थे, वो शाही बावर्ची थे, नानबाई थे, तो बार बार ये क्यों पूछा जा रहा है? हो तो चुकी साहिब, पर जानना यह था कि दिल्ली के किस बादशाह के यहाँ आपके बुज़ुर्ग काम किया करते थे। अब देखिए लेखिका भी बात को घुमा रही है, पूछ रही है, पूछना चाहती है कि इनके जो बुज़ुर्ग हैं वो कौन से बादशाह के यहाँ काम किया करते थे। अजी साहेब क्यों बाल की खाल निकालते हैं, निकालने पर तुले हैं? कह दिया ना कि बादशाह के यहाँ काम करते थे, सो क्या काफ़ी नहीं। अब नसीरुद्दीन कहते हैं कि हमने बता तो दिया कि बादशाह के यहाँ पे काम करते थे, अब बाल की खाल क्यों निकाल रहे हो कि कौन से बादशाह थे, क्या था क्या नहीं था। तो जो हमने बता दिया कि बादशाह के यहाँ काम करते थे वो काफ़ी नहीं है क्या? हम खिसियानी हंसी हंसे। अब खिसियानी मतलब कि अपने अंदर ही अंदर हंस रहे हैं कि है तो काफ़ी, पर ज़रा नाम लेते तो उसे वक्त से मिला लेते। अब देखिए हमने कहा कि अगर आप बता देते नाम तो हम जान लेते कि कौन से वक्त की बात है ये, तो वक्त से मिला लेते खूब। अब देखिए नसीरुद्दीन जो चिढ़ चुके हैं इनसे, है ना, तो वो कहते हैं कि खूब बहुत अच्छा है, पर किसे मिलाते जनाब आप वक्त से? मियाँ हंसे जैसे हमारी खिली उड़ाते हों। वो कहते हैं किसे मिलाते हैं आप वक्त से, हमारे बुज़ुर्गों को मिलाते हैं या बादशाह को मिलाते हैं, किसको मिलाते हैं?
और इतना कहते हुए मियाँ जो हैं हंसने लगे, ऐसे लगा कि हमारा मजाक उड़ा रहे हो। खिल्ली मतलब मजाक उड़ाना। वक्त से वक्त को किसी ने मिलाया है आज तक? अब देखिए कितनी गूढ़ बात कही है नसीरुद्दीन ने बातों ही बातों में कि वक्त से वक्त को कोई मिला सकता है क्या, और किसी ने क्या मिलाया है आज तक? खैर पूछिए किसका नाम जानना चाहते हैं। अब देखिए वो जो लेखिका बात निकलवाना चाहती थी वो निकलवा रही है, उनको लगा कि हाँ <coughs> कि बादशाह का नाम जान लेंगे हम। तो नसीरुद्दीन कहते खैर पूछिए किसका नाम जानना चाहते हैं। दिल्ली के बादशाह का ही ना, कि दिल्ली के बादशाह कौन थे यही जानना चाहते हो आप। उनका नाम कौन नहीं जानता, जहाँ बना बादशाह सलामत ही ना, कि उनका नाम कौन नहीं जानता, जहाँ बना थे बादशाह सलामत थे ये। अब फिर प्रश्न पूछा गया कि कौन से बहादुर शाह जफर की, अब की मतलब अपनी बात का अधूरा छोड़ दिया। अब मियाँ ने खींचकर कहा फिर अलट पलट के वही बात, अरे बार बार तुम वही बात पूछ रहे हो, हमने बता तो दिया कि जहाँ बना बादशाह सलामत थे। तो लिख लीजिए बस यही नाम, आपको कौन बादशाह के नाम चिट्ठी रुका भेजना है कि डाकखाने वाले के लिए सही नाम पता ही ज़रूरी है। अब वो मियाँ नसीरुद्दीन जो है खिंच गए हैं उनसे कि बार बार आप ये पूछ रहे हैं कि क्या नाम था, कौन थे कौन नहीं थे, तो लिख लो बस यही नाम कि बादशाह सलामत है ये, है ना, जहाँ बना थे, तो ये नाम लिख लो आप। आपने कौन सा चिट्ठी रुका भेजना है कोई कि डाकखाने वाले के लिए सही नाम पते की ज़रूरत हो। हमें बिटर बिटर अपनी तरफ देखते पाए तो सिर हिला अपने कारीगर से बोले, अरे ओ बब्बन मियाँ भट्टी सुलगा दो तो काम से निपटे। अब देखिए जब हमने बार बार उनको देख देख रहे थे ना उसकी उनकी तरफ, नसीरुद्दीन की तरफ, तो उन्होंने सिर हिलाया और अपने कारीगर से बोले कि अरे ओ बब्बन मियाँ भट्टी सुलगा दो तो काम से निपटे, कि हमारा जो काम है वो पूरा करें हम। अब लेखिका कहती है कि हमने पूछा कि यह बब्बन मियाँ कौन है साहिब, तो मियाँ ने रुखाई से जैसे फांक ही काट दी हो। अपने कारीगर और कौन होंगे, फांक मतलब कि कोई टुकड़ा वगैरह ना उसको काट दिया हो, ऐसे लग रहा था कि अपने कारीगर और कौन होंगे। मन में आया पूछ लें आपके बेटे बेटियां हैं, पर मियाँ नसीरुद्दीन के चेहरे पर किसी दबे हुए अंदर के आसार देख यह मजमून न छेड़ने का फैसला किया। अब मजमून मतलब बात वगैरह छेड़ने का मन नहीं किया, क्योंकि पहले वो गुस्से में आ चुके थे, है ना, उनके चेहरे से जो गुस्सा जो गुस्सा है। अब देखिए इसमें दिया ना अंदर के अंधड़ के आसार, अंधड़ कहते हैं आंधी या तूफान। अब अगर कुछ और पूछा जाता तो वो क्रोध से तिमतिमा उठते और न जाने क्या कह देते हमें, तो इसलिए ऐसा मजमून नहीं छेड़ा कि हम पूछ सकते कि आपके बेटे बेटियां कितनी हैं, है ना। <clears throat> इतना ही कहा ये कारीगर लोग आपकी शागिर्दी करते हैं। शागिर्दी मतलब कि आपसे सीख रहे हैं क्या।
तो उत्तर मिला हमें कि खाली शागिर्दी ही नहीं साहिब, गिन के मजदूरी देता हूँ। खाली ऐसे नहीं कि उनको शिष्य बना रखा है, उनको काम ही सिखा रहा हूँ, बल्कि मैं मजदूरी भी देता हूँ उनको। दो रुपये मन आटे की मजदूरी, मजदूरी। अब मजदूरी मतलब मजदूरी जो है दो रुपये मन। अब मन मतलब ये जो तोल के बारे में है, पहले मन के हिसाब से चलता था, ठीक है ना, मन सेर पसारी इस प्रकार से अलग अलग थे। और मन जो है एक मन यानी कि चालीस किलो आटा अगर है तो उसके दो रुपये और चार रुपये मन मैदे की मजदूरी। हाँ, अब देखिए चार रुपये जो है मैदे की मजदूरी है और दो रुपये मन जो है वो आटे की मजदूरी है। ज़्यादातर भट्टी पर कौन सी रोटियां पका करती हैं? और देखिए उनसे जो काम से संबंधित है वही बातें पूछी जा रही हैं कि आप ज़्यादातर भट्टी पर कौन सी रोटियां पकाते हैं। तो इसमें वो कहते हैं मियाँ को अब इस अब तक इस मजमून में कोई दिलचस्पी बाकी न रही थी, फिर भी हमसे छुटकारा पाने को बोले। अब क्योंकि हम बात बार बार बात कर रहे थे तो वो चिढ़ चुके थे मियाँ जो हैं नसीरुद्दीन, तो हमसे वो, वो छुटकारा पाने के लिए वो कहते हैं कि बाकर खानी, सिरमाल, ताफ्तान, बेसनी, खमीरी, रुमाली, गाव, दीदा, गाजेवान, तुनकी। अब ये इस प्रकार की जो रोटियां हैं तो वो हमारे यहाँ बनती हैं। फिर तेवर चढ़ा हमें घूर कर कहा, तुनकी पापड़ से ज़्यादा महीन होती है। महीन, महीन मतलब पतली। अब देखिए तुनकी जो है ना, जो रोटी है वो पापड़ जो है आपने देखा होगा तो उससे भी ज़्यादा पतली होती है वो। किसी दिन खिलाएंगे आपको। अब वो क्योंकि इनको जो है छुटकारा पाना चाहते हैं इनसे, लेखिका से, तो कहते हैं किसी दिन खिलाएंगे आपको। एकाएक मियाँ की आंखों के आगे कुछ कौंध गया। एक लंबी सांस भरी और किसी गुमशुदा याद को ताज़ा करने को कहा, उतर गए वे ज़माने। अब अचानक ही मियाँ की आंखों के आगे जो कुछ कौंध गया, अर्थात उनको कुछ याद आने लगा और एक लंबी सांस भरी और गुमशुदा याद को ताज़ा करने लगे। उतर गए वे ज़माने, कि जो वे ज़माने थे ना वो तो चले गए हैं, और गए वे कदरदान जो पकाने खाने की कदर करना जानते थे। अब वो ज़माने चले गए, जो वह समय चला गया जब पकाने और खाने की कदर करना जानते थे लोग। कदरदान, कदरदान मतलब कि उनकी जो है इज्जत करना, इज्जत करने वाले जो थे वो अब नहीं रहे, जो पकाने वाले के और खाने वाले की कदर करना जानते थे। मियाँ अब क्या रखा है, निकाली तंदूर से, निगली और हजम। अब पहले क्या है कि तारीफ़ की जाती थी, प्रशंसा की जाती थी, लेकिन आजकल वो प्रशंसक नहीं रहे। कदरदान मतलब प्रशंसक नहीं रहे। आजकल तो सिर्फ तंदूर में से रोटी निकाली और निगल ली और हजम हो गई, बस आजकल तो यही है। पहले होता था तो जिसके कारण से हमारे जो पूर्वज हैं वो ख़ानदानी जो हैं नानबाई थे, है ना। तो इस प्रकार से मियाँ नसीरुद्दीन ने आज के संदर्भ में जो नानबाई हैं तो उनकी किस प्रकार से स्थिति हो चुकी है और उनके जो कार्य हैं उनकी कदर करने वाला आज नहीं है कोई, तो ऐसा जो दुख है, जो पीड़ा है, उन्होंने इसके माध्यम से बताने का प्रयास किया है। तो ये था हमारा अध्याय दूसरा, कृष्णा सोबती द्वारा लिखा मियाँ नसीरुद्दीन। तो जो कि ख़ानदानी नानबाई थे, शाही जो है नानबाई थे ये। तो इसके माध्यम से नानबाइयों की जो पीड़ा है उसको उजागर उजागर करने का प्रयास जो है लेखिका के द्वारा किया गया। तो ये था हमारा अध्याय दूसरा, तो जिसमें मियाँ नसीरुद्दीन के माध्यम से नानबाइयों की जो स्थिति है उसका वर्णन किया गया है। तो हमने हमारा जो अध्याय दो था दो था उसके भाग दो का अध्ययन किया। तो हमारा ये अध्याय यहाँ पूर्ण हुआ। तो आशा है कि आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।